नमस्कार दोस्तों, VNKD study portal के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम सब इस वीडियो में त्रिकोणमिति के फार्मूलों के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, यह आज हमारा त्रिकोणमिति फार्मूला का दूसरा भाग है। यदि आप सब पहला भाग नहीं देखे हैं तो वह भाग आप लोगों को चैनल के Playlist में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जरूर देख लीजिएगा। तो देखिए, इसके त्रिकोणमिति फार्मूले के पहले भाग में हम आप लोगों को बेसिक से बताए हैं या बेसिक से फार्मूलों को समझाए हैं, और देखिए आज इसका दूसरा भाग है जो आगे का फार्मूला हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए देखते हैं। देखिए, आज का जो फार्मूला है त्रिकोणमितीय फलन एवं सूत्र के अंतर्गत फार्मूला है। तो देखिए, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो चलिए देखते हैं इसका पहला फार्मूला क्या है। तो देखिए, इसका पहला फार्मूला है sine C plus sine D equal to two sine C plus D upon two into, देखिए इंटू रहेगा, cos C minus D upon two. देखिए, पहला फार्मूला है sine C plus sine D equal to two sine C plus D upon two into cos C minus D upon two. देखिए, इस फार्मूलों को आप लोग याद रखिएगा। देखिए, इसका अगला फार्मूला है, दूसरा फार्मूला इसका देखिए, sine C minus sine D equal to होता है two cos C plus D upon two into sine C minus D upon two. देखिए, इसका दूसरा फार्मूला जो है sine C minus sine D equal to होता है two cos C plus D upon two into sine C minus D upon two. देखिए, इसका अगला फार्मूला देख लेते हैं। देखिए, अगला फार्मूला है cos C plus cos D, देखिए cos C plus cos D equal to होता है two cos C plus D upon two into cos C minus D upon two. देखिए, तीसरा फार्मूला जो है cos C plus cos D equal to होता है two cos C plus D upon two into cos C minus D upon two. देखिए, इसका अगला फार्मूला चौथा है cos C minus cos D equal to होता है two sine C plus D upon two into sine D minus C upon two. देखिए इस वाले फार्मूले में थोड़ा सा कुछ चेंजेस है, देखिए उसको आप लोग समझ लीजिए। देखिए ऊपर दिया है फार्मूला नंबर तीन में cos C plus cos D equal to two cos C plus D upon two into cos C minus D upon two. और देखिए अगला फार्मूला है cos C minus cos D का। तो देखिए cos C minus cos D equal to होता है two sine C plus D upon two into sine D minus C upon two. देखिए यहाँ पर चेंज ए है, देखिए ऊपर वाले फार्मूले में C minus D upon two है और देखिए यहाँ पर D minus C upon two है। तो देखिए आप लोगों को, आप लोग इसको अच्छे से इसको समझिएगा, नहीं तो आप लोग गलत कर देंगे। ऐसा नहीं कि सी माइनस डी, देखिए यहाँ पर D minus C upon two होता है। तो देखिए अगला फार्मूला है cos C minus cos D equal to क्या होता है, two sine C plus D upon two into sine D minus C upon two. अब चलिए इसका अगला फार्मूला देखते हैं। देखिए अगला फार्मूला है two sine A into cos B equal to sine A plus B plus sine A minus B. ठीक, अगला फार्मूला देखिए two cos A into sine B equal to होता है sine A plus B minus sine A minus B. देखिए फार्मूला नंबर पाँच को देखिए, two sine A into cos B equal to होता है sine A plus B plus sine A minus B. देखिए अगला फार्मूला है two cos A into sine B equal to होता है sine A plus B minus sine A minus B. अब देखिए इसका अगला फार्मूला है, देखिए अगला फार्मूला दिया है two cos A into cos B equal to cos A plus B plus cos A minus B. देखिए फार्मूला नंबर सात दिया है two cos A into cos B equal to cos A plus B plus cos A minus B. ठीक, अगला फार्मूला देखिए, अगला फार्मूला दिया है two sine A into sine B equal to होता है Cos A minus B minus cos A plus B. देखिए two sine A into sine B equal to क्या होता है, cos A minus B minus cos A plus B. ठीक, तो देखिए इसका अगला फार्मूला, देखिए इसका अगला फार्मूला दिया है फार्मूला नंबर नौ, sine two A equal to two sine A into cos A equal to, देखिए इसका एक और फार्मूला होता है साइन टू ए का। देखिए साइन टू ए का फार्मूला क्या होता है, two sine A into cos A. और देखिए साइन टू ए का एक और फार्मूला होता है, यहाँ पर देखिए two tan A upon one plus tan square A. ठीक, देखिए साइन टू ए का दो फार्मूला होता है। देखिए एक फार्मूला होता है two sine A into cos A और दूसरा फार्मूला होता है two tan A upon one plus tan square A. देखिए इसका अगला फार्मूला देख लीजिए, अगला दिया है cos two A equal to cos square A minus sine square A. देखिए cos two A equal to होता है cos square A minus sine square A. देखिए इसका एक और फार्मूला होता है, देखिए यहाँ पर देखिए इसका जो अगला फार्मूला होता है ये होता है one minus two sine square A. ठीक, और देखिए इसका एक और फार्मूला होता है, अगला फार्मूला होता है two cos square A minus one. ठीक, देखिए इसका एक और फार्मूला होता है, देखिए इसका अगला फार्मूला जो होता है ये होता है one minus tan square A upon one plus tan square A. देखिए कास टू ए का फार्मूला देख लीजिए। देखिए कास टू ए का चार फार्मूला होता है। देखिए cos two A equal to होता है cos square A minus sine square A. देखिए ये भी इसका एक फार्मूला है। और देखिए अगला फार्मूला होता है cos two A equal to one minus two sine square A भी होता है। देखिए ये भी इसका फार्मूला है। और देखिए कास टू ए का ये भी फार्मूला होता है two cos square A minus one A भी है। और देखिए कास टू ए का फार्मूला ये भी है one minus tan square A upon one plus tan square A. तो चलिए हम आगे का और फार्मूला देख लेते हैं। देखिए फार्मूला नंबर ग्यारह, देखिए अगला फार्मूला दिया है tan two A equal to two tan A upon one minus tan square A. देखिए टेन टू ए का फार्मूला क्या होता है, two tan A upon one minus tan square A. अब देखिए टेन टू ए का हो गया, अब यहाँ पर हो जाएगा अगला देखिए cot two A equal to होता है cot square A minus one upon two cot A. देखिए टेन टू ए का फार्मूला होता है two tan A upon one minus tan square A. और देखिए काट टू ए का फार्मूला क्या होता है, cot square A minus one upon two cot A. ठीक, अब देखिए आगे का फार्मूला क्या दिया है उसके भी बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। अगला फार्मूला देखिए, अगला फार्मूला दिया है फार्मूला नंबर बारह। देखिए दिया है sine A equal to two sine A upon two into cos A upon two. देखिए sine A equal to two sine A by two into cos A by two. देखिए ये किसका फार्मूला है, यह फार्मूला साइन ए का होता है। अब देखिए साइन ए का एक और फार्मूला होता है equal to two tan A by two upon one plus tan square A by two. देखिए साइन ए इक्वल टू होता है two sine A by two into cos A by two equal to two tan A by two upon one plus tan square A by two. देखिए साइन ए का दो फार्मूला होता है, two sine A by two into cos A by two ये भी होता है। और देखिए इसका अगला फार्मूला जो होता है two tan A by two upon one plus tan square A by two होता है। अब देखिए इसका आगे का फार्मूला हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों यह फार्मूला आप लोगों को, को अच्छे से याद होना चाहिए, तभी आप लोग त्रिकोणमिति के प्रश्नों को सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए देखिए इसका अगला फार्मूला दिया है फार्मूला नंबर तेरह। देखिए अगला फार्मूला है cos A equal to cos square A by two minus sine square A by two. देखिए इसका एक और फार्मूला होता है, अगला फार्मूला इसका देख लीजिए, इक्वल टू होता है one minus two sine square A by two. ठीक, देखिए इसका एक और फार्मूला होता है। देखिए कास ए का भी चार फार्मूला होता है। देखिए पहला फार्मूला होता है cos square A by two minus sine square A by two equal to one minus two sine square A by two. और देखिए इसका अगला फार्मूला होता है two cos square A by two minus one. देखिए और इसका अगला फार्मूला होता है one minus tan square A by two upon one plus tan square A by two. देखिए कास ए का फार्मूला आप लोग एक बार और देख लीजिए। देखिए कास ए इक्वल टू होता है cos square A by two minus sine square A by two. ठीक, देखिए कास ए का एक और फार्मूला होता है one minus two sine square A by two. देखिए ये भी होता है। और देखिए कास ए का अगला फार्मूला देख लीजिए, कास ए इक्वल टू होता है two cos square A by two minus one भी होता है। और देखिए इसका एक और फार्मूला अगला होता है one minus tan square A by two upon one plus tan square A by two होता है। तो इस फार्मूले को आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा और अच्छे से याद कर लीजिएगा। चलिए अगला फार्मूला देखते हैं। देखिए अगला फार्मूला दिया है tan A equal to two tan A by two upon one minus tan square A by two. देखिए ये टेन इक्वल टू होता है two tan A by two upon one minus tan square A by two. ठीक, अब देखिए यहाँ पर काट कर देख लीजिए, काट ए इक्वल टू होता है cot square A by two minus one upon two cot A by two. देखिए काट ए इक्वल टू होता है cot square A by two minus one upon two cot A by two. देखिए अगला फार्मूला देख लीजिए। देखिए अगला फार्मूला दिया है फार्मूला नंबर पंद्रह। देखिए दिया है sine three A equal to three sine A minus four sine cube A. अगला फार्मूला देख लीजिए, फार्मूला नंबर सोलह।
Cos three A equal to four cos Q A minus three cos A. देखिए sine three A equal to होता है three sine A minus four sine cube A, और देखिए cos three A equal to होता है फोर साइन देखिए sorry four cos cube A minus three cos A. देखिए इसका अगला फार्मूला देख लीजिए, फार्मूला नंबर सत्रह दिया है tan three A equal to three tan A minus tan cube A upon one minus three tan square A. ठीक, अगला फार्मूला देख लीजिए, काट थ्री ए का फार्मूला क्या होता है। देखिए अगला फार्मूला दिया है cot three A equal to होता है cot cube A minus three cot A upon three cot A minus one. देखिए इसका एक और फार्मूला होता है इक्वल टू, देखिए काट थ्री का, का काट थ्री ए का एक और फार्मूला होता है three cot A minus cot cube A upon one minus three cot square A. देखिए यह जितना फार्मूला हम आप लोगों को बताए हैं यह फार्मूला आप लोगों को याद होना चाहिए, तभी आप लोग त्रिकोणमिति के प्रश्नों को अच्छी तरह से सॉल्व कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, यह फार्मूला त्रिकोणमिति फार्मूले का लास्ट फार्मूला था। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।